नमस्कार, Uttar Pradesh Times देखना शुरू कर चुके हैं आप। आपके साथ मैं हूं स्वाति सिंह। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ, ये नजर डालते हैं। उत्तर प्रदेश में 2006 से 2014 के बीच 30 जून को सेवानिवृत्त हुए डेढ़ लाख से अधिक शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मियों को राहत मिली है। उनकी पेंशन में वृद्धि की जाएगी, जिससे उन्हें हर महीने 1500 से 4000 रुपए तक की बढ़ोतरी होगी। ये लाभ पारिवारिक पेंशनरों को भी मिलेगा। योजना के तहत कर्मियों को पहली जुलाई से उनके बेसिक वेतन का तीन प्रतिशत बढ़ोतरी मिलेगी। हालांकि एरियर का भुगतान नहीं होगा। अब यूपी में स्विट्जरलैंड जैसी पढ़ाई होगी। जी हां, उत्तर प्रदेश सरकार ने छात्रों के कौशल विकास के लिए प्रोजेक्ट प्रवीण कार्यक्रम की शुरुआत की है। इस साल एक लाख छात्रों को कौशल प्रशिक्षण देने का लक्ष्य रखा गया है। नौवीं से बारहवीं कक्षा के छात्रों को रोजाना 90 मिनट का मुफ्त कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस योजना में महिला सशक्तिकरण पर भी जोर दिया गया है। इससे अधिक से अधिक बालिकाओं को जोड़ा जाएगा। अब तक तिरसठ हजार से अधिक छात्रों को 315 विद्यालयों में प्रशिक्षण दिया गया है। कार्यक्रम का उद्देश्य छात्रों को व्यावसायिक कौशल से लैस करना है। इस योजना में महिला सशक्तिकरण को प्राथमिकता दी गई है और विशेष रूप से बालिका विद्यालयों को शामिल किया गया है ताकि महिला छात्रों को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन यानी कि डीएमआरसी प्लेटफॉर्मों पर फेशियल रिकॉग्निशन वाले स्मार्ट कैमरे लगाने जा रहा है। ये कैमरे यात्रियों की भीड़ की निगरानी करेंगे और भीड़ बढ़ने पर सुरक्षा कर्मियों को भी अलर्ट करेंगे। ये तकनीक एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर पहले लागू की जाएगी। डीएमआरसी के principal executive director Anuj Dayal ने बताया कि ये तकनीक सुरक्षित यात्रा सुनिश्चित करेगी। ये स्मार्ट कैमरे खास तकनीक से लैस होंगे जो प्लेटफॉर्म पर एक निर्धारित सीमा से अधिक भीड़ होने पर सुरक्षा कर्मियों को अलर्ट भेजेंगे। इससे सुरक्षाकर्मी भीड़ को बेहतर तरीके से प्रबंधित कर सकेंगे और आवश्यक कार्रवाई कर पाएंगे। गोरखपुर से एटा तक सीधी रेल लाइन के निर्माण को मंजूरी मिल गई है, जिसके लिए 375 करोड़ रुपए का खर्च आएगा। ये परियोजना स्थानीय निवासियों के लिए महत्वपूर्ण है जो वर्षों से इस सेवा की प्रतीक्षा कर रहे थे। नई रेल लाइन के लिए लीडार सर्वे पहले ही शुरू हो चुका है। सर्वे पूरा होने के बाद फाइनल डीपीआर रेलवे बोर्ड को भेजा जाएगा। डीपीआर मंजूर होते ही टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इसके बाद जमीन अधिग्रहण और पटरी बिछाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। इससे जिले ही नहीं अन्य स्थानों पर रह रहे लोगों को भी काफी लाभ होगा। यात्रियों और कारोबारियों को सस्ते किराए का भी लाभ मिलेगा। और Varanasi Howrah के बीच प्रस्तावित High-Speed Train कॉरिडोर का सर्वे पूरा हो गया है। ये कॉरिडोर Varanasi के 80 गांवों से गुजरेगा और 800 किलोमीटर लंबा होगा, जिसमें ट्रेन 250 से 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। इससे यात्रा में तेजी आएगी।
एडीएम विपिन कुमार ने बताया कि Varanasi में ज्यादातर रेल लाइन एलिवेटेड होगी, जिससे शहर की परिवहन सुविधा में सुधार होगा। परियोजना के लिए 1305 हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। ऐसी और भी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Uttar Pradesh Times. नमस्कार।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.